radhe krishna frnds, welcome करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल cute kanha ji में। तो आज हम अपने kanha ji के लिए गणेश चतुर्थी या फिर जो है आ, और भी बहुत सारे जो है फेस्टिवल्स होते हैं जैसे कि दिवाली, तो उसके लिए आप बहुत ही सुंदर सी जो है घर पे ड्रेस बना सकते हो। बिल्कुल मार्केट के जैसी आप ड्रेस घर पे इजीली बना सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले हमें बुकरम का बेस कट करना है। जो भी आपके पास अपने kanha ji की पहले कोई भी ड्रेस है तो उसी साइज़ का आप जो है बुकरम का बेस कट कर लीजिए। और इसके साथ का ही मैंने येलो फैब्रिक कट कर लिया है। तो सबसे पहले मैंने इनको जो है स्टिच लगा लेना है। तो ये मैं स्टिच लगाती हूँ। तो ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे जो है राउंड में स्टिच लगाया और ये बेस जो है प्रॉपर बनकर रेडी हो गया है। अगर आप जो है मशीन वगैरह का यूज़ नहीं करते हो तो आप इसको पेस्ट भी कर सकते हो। फैब्रिक के ऊपर जो है नीचे हमने जस्ट बकरम को पेस्ट करना होता है। तो उसके बाद मैंने इसको इस तरह से फोल्ड किया और यहाँ से मैंने जो है इनकी चोली का जितना राउंड शेप में इस तरह से कट लगाना है। तो ये देखिए ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा जो है बेस बन जाता है और एक साइड से हम कोई भी साइड आप इस तरह से काट दीजिए। अब हमें क्या करना है, मैंने लिया है एक गोल्डन कलर का कोई भी आप गोटा ले लीजिए। अगर आप जो है इसके यहाँ पे डोरी लगाना चाहते हो तो आप लगा सकते हो, अदरवाइज़ आपको क्या करना है कि यहाँ से गोटा लगाना स्टार्ट करना है और इसके अराउंड पूरे इसके अराउंड ले जाइए, क्योंकि अगर आपने ये छोटा साइज़ का काटा है तो आपको जो है डोरी लगाने की ज़रूरत नहीं होती। बहुत सी ड्रेसेस में हम लगा भी सकते हैं, आपकी ये इच्छा है। तो मैं जो है इस पर जस्ट ये वाला जो है गोटा ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ से लेकर मैं यहाँ तक ये वाला जो गोटा है वो लगा रही हूँ। तो ये देखिए ये मेरा जो है बेस रेडी हो चुका है। अब मैंने कुछ पैच जो है रेडी करनी है। उसके लिए मैंने क्या कर किया है, वेलवेट का जो है हमने पीस लेना है। ये देखिए ये मैंने रेड कलर की इस टाइप की वेलवेट ली है। ये जो है थोड़ी सी थिक वेलवेट होती है, तो ये इजीली जो है इस तरह से फोल्ड नहीं होती और ना ही जो है ये इकट्ठी होती है, इस तरह से फोल्ड नहीं होएगी। तो उस हिसाब से मैंने इसके जो है राउंड शेप में पीस कट किए हैं। तो ये जो है आपको साइज़ अपने अकॉर्डिंग कट करना है, अदरवाइज़ आप टेन रुपी का या फिर फाइव रुपीज़ के कॉइन के अकॉर्डिंग इसको कट कर सकती हो। ये हमने यहाँ पे लगाने हैं। तो उसके ऊपर हमने क्या करना है, एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा पैच रेडी करना है। उसके लिए मैंने ये जो है राउंड सर्कल कट किया है, उसके ऊपर मैंने ग्लू लगानी है। तो आप कोई भी यहाँ पे जो है कॉर्नर्स पे ग्लू लगाइए। तो यहाँ पे मैं फेविकोल का यूज़ कर रही हूँ, आप जो है फैब्रिक ग्लू या फेविबॉन्ड वगैरह का भी यूज़ कर सकते हो। तो इसको मैंने कुछ इस तरह से राउंड में लगाना है।
तो ग्लू लगाने के बाद अगर आपके पास बॉल चेन है इस टाइप की तो आप ये ले सकते हो। अगर आपके पास स्टोन चेन है तो आप वो ले सकते हो। अदरवाइज़ ये मेरे पास जो है दबका की जो है कढ़ाई वाला स्प्रिंग आता है, वो वाला है मेरे पास अवेलेबल। तो इसको मैंने कुछ इस तरह से लगाना है। तो इसको आप जो है अच्छे तरह से बाउंड्री पे लगा दीजिए और जो है एक्स्ट्रा को हमने कट कर देना है। तो ये बहुत ही सुंदर सा पैच बन जाएगा। अगर आप इसको और लगाना चाहते हो या फिर सिर्फ आपके पास बाल चेन ही है तो आप बॉल चेन का यूज़ कर सकते हो, स्टोन चेन है तो स्टोन चेन का। आपके पास जो भी मटेरियल अवेलेबल है आप उसको जो है बहुत अच्छा उसका यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे एक मैं मिडल में लगाने जा रही हूँ, ये मैं बॉल चेन लगा रही हूँ। ये जो दबका है वो थोड़ा सा इस तरह से प्रेस करना होता है ता तभी ये जो है पेस्ट होता है। तो ये बॉल चेन भी मैं इस तरह से मिडल में लगा रही हूँ। तो ये देखिए ये ब्यूटीफुल सा पैच जो है बन जाएगा। इसको हम जो है सूखने के लिए रख देते हैं। इसी टाइप से मैंने और भी जो है पैच रेडी कर लेने हैं। तो ये देखिए ये मैंने कुछ जो है पैच रेडी कर लिए हैं। इनको मैंने कुछ इस तरह से बेस के अराउंड इस तरह से रखना है। कुछ पे मैंने जो है बीच में बॉल चेन लगाई है और कुछ वैसे ही रख लिए हैं, क्योंकि मेरे दो डिज़ाइंस में पैच ये वाले जो बन जाएंगे। तो मैंने इनको इस तरह से बेस पे सेट करना है, एक दो, और फिर एक में पैच जो है दबके वाला जो है दोनों डिज़ाइन का वन वन जो है पैच लगा रही हूँ। तो इस तरह से मैंने इनको अच्छे से सेट कर देना है। तो हमने जो है ये वाले पैच आधे में लगाने हैं, पूरे में नहीं लगाने, क्योंकि हम एक यहाँ पे जो है गणपति जी का पैच भी बनाकर लगाएंगे। तो ये देखिए यहाँ तक जो है हमने इनको सेट करना है इस तरह से। तो ये मैंने यहाँ तक इस तरह से सेट कर लिए। अब बनाते हैं गणपति जी का पैच। तो गणपति जी का पैच बनाने के लिए सबसे पहले हमें जो है एक पेपर चाहिए। तो ये मैंने कोई भी जो है नोटबुक के ऊपर पेपर रख लिया। इसके ऊपर हमने गणपति जी जो है ड्रॉ करने हैं। तो सबसे पहले हम इनके जो है सर से स्टार्ट करेंगे। तो कुछ इस तरह से, और ये उनका मुकुट बन जाएगा और यहाँ पे जो है कंप्लीट इनका सर बन जाएगा। तो सिर को बनाने के बाद फिर हम आते हैं सूंड की ओर। तो इस तरह से हमने सूंड को भी ड्रॉ करना है।
तो पीछे से लेके जाएंगे तो ये जो है कान बनेंगे हमारे गणपति जी के। ये एक कान बन गया और यहाँ से लेकर आएंगे तो दूसरा कान बन जाएगा। तो जो सूंड है वो इसको अच्छी तरह से प्रॉपर हम जो है इसको लुक दे देंगे इस तरह से। यहाँ पे गणपति जी की आइज़ बनानी है इस तरह से। तो ये देखिए इस तरह से हमें जो है एक फैब्रिक कट करना है। तो ये मैं जो है सेम रेड कलर का फैब्रिक ले रही हूँ, तो इसी शेप में मैं ये वाला कट कर लेती हूँ। तो ये देखिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से ड्रॉ कर लिया और इसी सेम साइज़ का इसको कट करने के बाद फैब्रिक पे इस तरह से निशान लगाया और सेम जो है साइज़ में ये कट कर लिया है। अब हमें जो है ये वाला जो कंप्लीट पैच रेडी करना है गणपति जी का, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे स्टोन्स वगैरह लगाने हैं, तो वो मैं आपको बताती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने जो है इस तरह से ग्लू लगाई और बॉल चेन ले रही हूँ मैं। तो इसको मैंने कुछ इस तरह से यहाँ से स्टार्ट किया और इसके मैंने अराउंड बॉल चेन को लगा देना है। तो ये गणपति जी का जो है सिर बन जाएगा। तो इनका सर कुछ इस टाइप से मैंने बनाया। तो उसके बाद मैंने क्या किया, ऊपर वाली साइड में मैंने जो है ग्लू लगा ली है। तो ये वाली मैं जो है कुछ स्टोन ले रही हूँ गोल्डन कलर के, तो इनको मैंने कुछ इस तरह से लगाना है सीक्वेंस वाइज से। अगर आप इस तरह से नहीं लगा पा रहे हो तो आपको नीडल लेनी है, तो नीडल की हेल्प से ये स्टोन इजीली उठाए जा सकते हैं। तो इस तरह से आप किसी भी टाइप से आप इनको सेट कर सकते हो। तो एक मैं जो ये वाली जो लाइन है वो स्टोन्स की लगाऊंगी
और
उसके बाद एक पर्ल्स की। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने एक स्टोन चेन लगाई है, फिर जो है मैंने कुछ स्मॉल साइज़ के पर्ल्स लगाए हैं, फिर एक जो है हाफ पर्ल्स की लाइन लगाई है और फिर से गोल्डन कुछ ये वाले ही स्टोन्स लगाए हैं लीफ शेप वाले। तो इस हिसाब से जो है कान्हा जो है गणेश जी का सर जो है रेडी हो चुका है। अब मैंने क्या करना है कि यहाँ वाली सभी बाउंड्रीज़ पे मैंने स्टोन चेन ली है ये वाली, तो ये मैं जो है ऐड कर रही हूँ सभी बाउंड्रीज़ पे। और बीच बीच में हम जो है इनके यहाँ से इधर जो स्टोन चेन एक्स्ट्रा लगाएंगे वो मैं आपको लगा कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से मैंने जो है ग्लू लगा ली है। तो इसी टाइप से मैंने ये वाली जो है स्टोन चेन लगा देनी है। तो अब अच्छे से आप देख सकते हैं कि इस टाइप से मैंने जो है ये वाली स्टोन चेन को लगाया है। उसके बाद मैंने क्या किया, ये जो दबके वाला स्प्रिंग होता है तो वो ही मैंने जो है स्मॉल साइज़ के पीसीस कर लिए हैं। बिल्कुल स्मॉल स्मॉल साइज़ के हमने जो है पीस इसके कट करने हैं। तो ये मैंने बहुत सारे पीस कट, तो ये देखिए मैंने इस तरह से जो है गणेश जी के सर पर जो है थोड़ी सी ग्लू लगाई है और जो भी ये मैंने स्प्रिंग कट किए हैं तो उनको इस तरह से मैंने बिखेर देना है। तो इससे जो है बहुत ही सुंदर सी लुक आ जाएगी हमारे पैच में। तो ये देखिए कुछ इस टाइप का जो है हमारा पैच बन जाएगा। अब लगानी है हमें आंखें। आंख के लिए आप जो है सिंपल कोई भी अगर आपके पास स्टोन है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैं वूल का थ्रेड यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने जो है स्मॉल साइज़ के दो पीस कट किए हैं तो इसको मैंने गणेश जी की आईज़ पे इस तरह से सेट कर देना है। तो ये दोनों को मिलाकर जो है इनकी आई बन जाएगी। और ऊपर आईब्रो के लिए भी मैंने एक जो है पीस ले लिया है तो इससे हम इनकी आईब्रो बना देंगे कुछ इस तरह से और इनको जो है अच्छे से सेट कर देंगे। अगर आपके पास प्लैकर है तो आप प्लैकर की हेल्प से सेट कर सकते हो, अदरवाइज़ इसी तरह से नीडल की हेल्प से आप इनको सेट कर लीजिए। और इसके अंदर एक जो है हमने स्टोन लगाना है तो इसके लिए मैंने गोल्डन कलर का स्टोन लिया है, आप कोई भी ले सकते हो। तो ये मैं जो है इसकी, इनकी आईज़ के अंदर लगा दूँगी। तो ये जो है ड्रेस का पैच बनकर रेडी हो जाएगा। तो अब ये जो है पैच मेरा सूख चुका है तो मैंने इसको इस तरह से जो है ड्रेस पे सेट कर दिया है। तो आप इस तरह से इस पैच को लगा लीजिए। और चोली बनाना मैंने आपको पहले ही बताया था तो ये जो है आज की वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। तो बहुत सुंदर सी ड्रेस है, आप भी अपने kanha ji के लिए ट्राई करना मत भूलिएगा। और आप सभी को गणेश चतुर्थी के उपलक्ष्य में हार्दिक शुभकामनाएँ। तो राधे राधे फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।